तो दोस्तों मैंने Amazon से जो है Fire TV Stick जो कि अभी sale चल रही है उससे Fire TV Stick को मंगवाया है डिटेल अभी आप देख पा रहे हैं इसका ये box है Amazon Fire TV Stick का और इस पे आप details वगेरा देख पा रहे हैं और मैं आपको box दिखाना चाओंगा एकदम seal पेक है और आज कल जो है कुछ इस प्रकार से जो है आपको box देखने को मिल जाता है ये कहीं से भी कटा फटा नहीं लग रहा है तो इसमें देखते हैं कि हमारी Fire TV Stick आती है या फिर और कुछ जो है Amazon हमें बेज देता है तो चलि दोस्तों सबसे पहले इसको open कर लेते हैं कुछ इस प्रकार से आपको यहां से cut करना से करें हैं कि इसको एक तरफ रखते हैं मैं इन अपन कर लिया यहां से और इसको सारे के आपने का लुए बहरा देखने को इन था वहलता है तो वोक्स अभी खाली है इसको में एक तरफ रखता हूं भी एकमजन फइल टीविए स्टिक जो मेरे पास पहले से लिए कि वी है उसको मैं यूज कर रहा हूं अभी उसमें आला ही को दिक्कत नहीं है लेकिन उसका वी जो आपको मिलने वाला है सबसे पहले मैं पुराने वाले फायर टीवी स्टिक का बता देता हूं आपको यह 2018 मैंने मंगवाई थी और अभी जो एकदम मस्त चल रही है चले दोस् तो इससे भी कम प्राइजों मंगवाई है अभी क्या है प्राइम डेसेल चल रही है तो उसमें जो है आपको 299 रूपे की देखने को मिल रही है हालांकि इसकी रेगुलर प्राइज जो है लगबग 3-4000 रूपे के बीच में आपको देखने को मिल जाती है तो दोस्तों यह है फाइड टीवी स्टिक जो कि हमेजोन के तरब से मैंने अभी हाली में मंगवाई है दोस्तों इस प्रकार से आपको बोक्स देखने को मिल जाता है इधर की साइड जो है आपको बता रखा क्या-के स्पेसिफिकेशन वगएरा आपको देखने को मिल जाते हैं और बेक साइ है कि यह कौन सी जनरेशन की है और किस एयर में यह मैनिफेक्चर की गई है तो यहां पर जो है आप देख पा रहे हैं लेकिन इसके एक्चल प्राइज इतनी नहीं है मैंने आपको जैसे दिखाया पहले 2199 में मात्र मैंने यह पर्चेज की है ओफर में दोस्तों आपको यह 21 99 रुपे से भी कमें पढ़ने वाली है और दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हैं मैनिफेक्चरिंग इयर जो है 2021 है इसमें जो है टाइम टो टाइम आपको अपडेट्स वगेरा भी देखने को मिल जाते हैं बोक्स के इस सैट जो है दोस्तों आपको यूटूब किड्स अफिनख वागेरा के जो है अपको ओटा रख है और यहां पर आला buck के बारें बता रख़ा है और यहां पर जो हैं यहां पर आपको अटिकर दोस्तों सभी कर ना है जैसे आप इस को to the box शब्स प्रकार उपको डिच्पानाने में पर में अपर दोस्तों अमेजोन वाला स्माइली आपको दिया गया है अंदर के साइड जो है आपको एसे स्टिक रखी गई है इन सब को जो है के करके बाहर निकाल लेते हैं इस साइड में जो है चार्जर रखा गया है और ट्रिपल बेटरी भी जो है आपको साथ में ही देखने को मिलती है बोक्स अभी खाली हो चुका है इसको मैं एक बार एक तरफ रख देता हूं तो दोस्तों सबसे पहले जो है हमारी Amazon Fire TV स्टिक आती है जो कि आपको इस प्रकार पेकिंग में देखने को मिल जाती है इसको मैं रेपर से बाहर निकाल लेता हूँ तो यह है दोस्तों थर्ड जनरेशन Amazon Fire TV स्टिक जो कि बहुती प्रीमियम क्वालिटी के साथ में आपको देखने को मिल जाती है यह है तो इसको कुछ इस प्रकार से फट करना है तो है है अब है सब्सक्राइब दोस्तों आपको जो है यह कुछ इस प्रकार से लग जाएगी इसको अभी बादम देखेंगे इसके बाद一次 तो आपको एक हो बहुती लम्बी और اच्छी क्वालिटी की जो है माइक्रो यूएश्बी चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है जिसकी बिल्ड क्वालिटी वाकई में जो है शांदार मुझे लगी है अगर आप चाहें तो इसको रीड कर सकते हैं कि किस परकार से आपको जो है इसे इंस्टॉल करना है हाला कि हमें इसकी आओ सकता नहीं पढ़ने वाली है क्योंकि मैं पहले से फायर टीव स्टिक को यूज कर रहा हूँ साथ में जो है दोस्तों आपको अमेजोन कंपनी की तरब से ही ट्रिपल ए बेटरिज देखने को मिल जाती है जिस पर अमेजोन की ब्रांडिंग दी गई है अब बात कर लेते हैं दोस्तों हमारे रिमोट के बारे में इसको सबसे पहले रेपर से बाहर निकाल लेता हूँ मैं जलेपिंग आप औंडिया गया है यहां पे दोस्तों आमेजोन प्रीट की डिखने के लिए यहां पर दोस्तों Prip tb invade कर सकते हैं यहां पे दोस्तों आ चलिए इसको ओपन करके आपको दिखा देते हैं तो ओपन होने के बाद में दोस्तों कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है इसमें AAA बेट्री जो है इसेट कर लेते हैं और दोस्तों आपको आपको इसंचेट अप करना है, wakes time ready set-up कैसे करना है उसके बाद दोस्तों आगे वाले वीडियो में आपको यह भी देखने को मिलेगा किस प्रकार से आप जो है थर्ड जनरेशन में जो है जियो टीवी स्टिक को जो है यूज कर पाएंगे देखिए अभी आप यहां लाइट बिलिंग कर रही है तो इसका मतलब जो है चालू हो चुका है चल इसको इसको इंसर्ट करना है तो फाइर टीवी लिखा हुआ आया है दोस्तों अभी यह सेट अप होगा फर्स्ट टाइम सेट अप करना पड़ेगा इसलिए इसमें कुछ इंस्ट्रेक्शन आपको जो है फॉलो करने हाने तो जैसे यह कह रहा है कि होम बटन को प्रेस करना ह तो यह आगे इंस्ट्रेक्शन आपको देगा इस बटन को प्रेस करना है इसके बाद में आपको जो है लेंग्वेज सेलेक्ट करनी है तो इंगलिस इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूं आप हिंदी भी सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी जो लेंग्वेज है उसको सेलेक्ट कर सकते ह के दोस्तों यह जो है वाया कोनेक्ट करेगा दोस्तों यह प्रस्ट आपक में से और सनेक्ट करेंगा चेकिंग फोर अपडेट सबसे पहले दोस्तों यह कनेक्ट होने के बात में अपडेट्स वगेरा को चेक्ट करेगा अगर अब डेट्स वगेरा कोई आया वाय ले टेस्ट तो इसको यह डाउलड करेगा उसके बाद ही जो है यह स्टार्ट हो पाएगा अपडेट्स अब यह फिनिसिंग करेगा अपडेट्स को देखते हैं कितना टाइम लेने वाला टाइम ज्यादा ही लग चुका है लग बग जो है तीन से चार मिनिट हो चुकी इसको अपडेट होते हुए और फस्ट टाम सेट अप करते हैं तो थोड़ सब्सक्राइब कर लेता हूँ तो सिंपली दोस्तों आपको जो है अमेजोन फाल टीव स्टिक के अंदर मुबाइल के अंदर या फिर वेब ब्रावजर के अंदर जो लोगिन करना है वहां पर मेनेज योर्डिवाइस के अंदर जाकर कि जो है आपको यह कूड डालना था त तो इसमें दोस्तों आपको वाई-फाई के लिए पूछता है तो इसको येस कर दीजिएगा ताकि दुबारा यह ऑटोमेटिक से कनेक्ट हो जाए बार-बार में आपको वाई-फाई के पास्ट वगेरा डालना पड़े तो प्रिपेर योर रिमोट फोर सेट अब यह दोस्तो कर आपको इसे यह सेट अप कर वाएगा तो उसके लिए सीम्पल से आपको इंस्ट्रक्शन वगईरा देने हो सकते हैं है कि तो फाईनले जो हमारे रिमोट जो सेट अप हो चुका है रिमोट सेट अप होने के बाद में फरस्ट ताइंग जो है आपको कुछ इस प्रकार का देखने को मिलता है तो select all of the application you want then download them at the end मरलाब यह आपको करेंगे आप इन एप्लिकेशन को download कर सकते हैं मैं इनको जो है बाद में download करूँ हूँ इसलिए मैं भी जो है no पे click करके इसको next कर देता हूं अब दोस्तों manage and monitor your data consumption on 5 tv stick enable data monitoring आप कर सकते हैं otherwise setup लेटर कर सकते हैं तो your 5 tv stick is design with children and parents in mind तो enable parental control मुझे नहीं चीए क्योंकि मैं भी जो है खुद के यूज के लिए ही इसको मंगवाया है simply आपको okay कर देना है रीड करके तो अभी देख पा रहे हैं मेरी profile जो है आ चुकी हैं तो दोस्तों first time जो है आपको third generation 2021 वर्जन जो है उसका इस परकार से interface देखने को मिल जाता है तो सबसे पहले देख पा रहे हैं Amazon Prime day sale चल रही है इसी से लोस्तों मने इसको मंगवाया है और मेरे को जो है मेरे को यह 50 जो है 50 डिसकाउंट में जो है आ गई क्योंकि मैं प्राइम मेंबर सी अगर यूज करता तो मेरे को 159 या फिर 160 रुपीज के आसपास आता है यहां पर दोस्तों और भी अप्लिकेशन वगेरा आप चाहें तो इनको भी जो है इंस्टोल कर सकते हैं तो चलिए अब इसको जो है आपको एक वीडियो सेंपल दिखा देते हैं कि किस प्रकार क्या आपको क्वालिटी में देखने को मिल जाती है यह है दोस्तों फोर के नह सेटप वीडियो सेंपल जो है दिखा पाऊंगा तो दोस्तों यूटूब तो मैंने डाउनलोड कर लिया है लेकिन अब इसके जो है अलेक्सा को भी जो है यूज करने का आर्मल ट्रै करने का टाइम आ चुका है तो मैं यूटूब पर ही जो है क्लासिफाइड टेक को सर्च करता हूं है अलेक्सा सर्च ओन यूटूब कलासिफाइड टेक तो जैसे देख पा रहे हैं दोस्तों इसने अलेक्सा ने जो है वह सर्च के थूरू जो है मेरा चैनल सर्च कर लिया है जो कि बहुत अच्छी बात है जो थोड़ा से ताइम मुझे लगने वाला था तो मैं आ सब्सक्राइब देखने को मिल जाता है जैसा कि अभी आप डिस्प्लेइब देख पा रहे हैं यह मेक्स है मनला एकजार पी पे ही यह चलने वाला है बले ही आपका टीवी जो है 4K को सपोर्ट क्यों ना करता हो तो यहां से जो है दोस्तों आप इसके वोल्यूम को जो है म्य दोस्तों वीडियो के बीच में जरूरी सूचना अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो क्लाशिफाइट चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि दोस्तों आप लोगों के लिए इस तरह के प्रोड़क्स रिव्यू जो है आते र अपने कूडिंग जो है इसंदर के बाद दोस्तों आपको एक साल के दर जो है जो है ओडेकियो और दोस्तों एक साल के इसमें यफ़ल है और आपको और अजयर सोग тебя घैखने गया है बदेट इसमें को और दोस्तों मिल जाते हैं और आपको को पदेश्चे при Whoo आपको प्ने अब भी भेज सकते हैं टीम को तो वहां से जो सिफिक जो है अपडेट आएगा उसको आप इस्टोल करेंगे तो वह एर भी जो है दूर हो जाता है तो अपडेट कंपलीट हो चुका है इसमें दोस्तों आप जो है अदर डिवाइस को भी जो है एड कर सकते हैं रिमोट हो गया अब कबलीट टूटी स्पिकर हो गया उनको भी जो हाब इसमें एड कर पाएंगे और यहां पर अलेक्सा दिया गया इसकी सेटिंग कर पाएंगे यहां प्रिफरेंस दिया गया है इसमें आपको इस परकार के कंट्रोल्स वगएरा देखने को मिल जाते हैं यहां पर माई फ लगबग 5.35GB अविलेबल है तो नीचे के साइड जो है इसके सीरियल नंबर वगेरा लिखे गया है वर्जन लिखा गया है वर्जलिखा गया है और अपडेट आया है यहां पर श्टोरेज दिया गया है तो लगबग शेजिवी आप इसमें मान सकते हैं नो यूस्भी स्ट अपडेट अचुका एक और तो इसको मैं जो है इतना ही लगा कि आपको मैंने वीडियो के बारे में सब कुछ बता दिया है तो इस वीडियो के बारे में कोई भी क्योरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजेगा और दोस्तों हमारी एक स्रीज चल रही थी जियो टीवी एप्लिकेशन को जो है अमेजोन फायर टीवी स्टिक में इस्टोल करने की तो उस पे अभी जो है कुछ प्रोब्लोंस आ गई है उस पे जो है मुझे कम्यूनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक पड़ गई है इसलिए मैं उस पे अभी वीडियो नहीं बना रहा ह थैंक यू फूर वचिंग जेहिंद वंदे मात्रम